हलो दोस्तों आप सब का स्वागत है मेरे चैनल पर नमस्ते आज मैंने फिर से आ गई हुँ मैं Amazon के haul video और box opening video में तो मैं सब कुछ unbox कर रहे हूँ साड़े चीजे तो मैंने सुचा है कि आप लोगों के साथ share किया जाए तो इधर मैंने एक already open कर चुकी हुँ मैं जो मेरा close drying rack होता है उवाला open कर चुकी हुँ मैं क्योंकि उसका box बहुत बड़ा था तो बहुत मुश्किल हो रहा था तो मैंने ओ कर चुकी हुँ और इसके साथ साथ मैं अभी दूसरे आइटेम्स पर आती हुँ एक एक कर चुकी मैं box open करती हुँ और देखती हुँ क्या ह तो anyways मैं बाद में देखती हुँ सारे चीजों का links और prices मैं description box में डाल दूनी तो आप उधर से चेक कर सकते हुँ दूसरे आइटेम्स पर आती हुँ बहुत हेवी सा एक box है इसके अंदर बहुत साले चीजे है एक तो है रैक तो यह है लीड और्गनाइजर पिक्चर से आपको दिख रहा हुगा लीड और्गनाइजर तो यह मैंने ओर्डर किया था लेखते है कैसा है यह भी बाद में आसेंबल करके आपको दिती हु रिप्यू भी देती हुँ इस इसके साल मैंने लिक्विड जो डिटर्जेंट होता है ओ और किया था अच्छा है तो यह है जेंटल का बाई वन गेट वन फ्री था ओपर पे था तो मैंने यह लिया है तो दो बॉटल ला गया है मेरा पैकिंग ऐसा है मुझे लगता है यह है टोलेट टोल होल्डर बहुत ही अच्छा है मैंने इतना अच्छा क्वालिटी एक्सपेक्ट नहीं किया था लेकिन क्वालिटी बहुत अच्छा है था तिसरा था कोकनट ओयल जो वर्जीन कोकनट ओयल है 100% और कोल प्रेस्ट है तो तो ओ है ओले इधर तो ओले है तो अब दूसरे बॉक्स में जाती हो दूसरे बॉक्स यह वनला है इसमें भी बहुत सारे सामान है इधर देखिये आपको बहुत ही अच्छे से पैक्ट किया हुआ है बहुत अच्छा पैकिंग है तो मैं एधर थोड़सा मोल्ज और परक चालुस में आटको ऌइसम है अंच मोल्ज में सिलीकॉन वले तो मैंने क्यों एक आपएष कि जयां श्मक्स अच्छा सथ को बीच मैं आप आप सपोन फोग ऑन्फ एक तो बहुत बसे के घर में यह आपत learning तो मैंने तोचा एक order किया मैं तब करना अच्छा होगा तो यह मैंने order किया था यह आ गया आ जाती हूँ तीसरे box में मुझे लगता है कि मुझे पता है क्या है फिर भी open करती हूँ और देखती हूँ क्या है तो मैंने और एक चीज ओडर किया था यह वाला तूद ब्रश ओल्डर स्टील वाला क्योंकि अभी बहुत फैंसी टाइप की मिलते है लेकिन मुझे लगता है कि लोग लास्ट होता है और मेरे घर के बाकी सब चीजों के साथ बहुत अच्छे से मैच होगा यह वाले तो मैंने अच्छे साइड में जो होल से उधर हमें टूद परिश रख सकते हूं और बीच में पेस्ट और बाकी सब कुछ रख सकते हूं और यह मुझे पक्का पता है कि क्या है पिट भी बे ओपन करके आप लोग को दिखाती हूँ यहाजी सुहा शायद आया है और अपन हो चुका ह हुआ है तो मैंने ओडर किया थे हूं तुथाउसन वाट वाला और पैट का एक रूम हीटर रूम हीटर मतलब बहुत बड़ा वाला नहीं है छोटा पैट का नाम ही मतलब अच्छा नाम है और रिव्यूज़ बहुत अच्छे थे तो इसलिए मैंने लिया है तो ऐसा दीखने में है पूरा चीज़ और वायर भी बहुत लंबा सा है अब तक के लिए इतना ही क्योंके मेरा सारे सामान को मैंने अन्पैक कर चुकी हूँ जो मेरे घर के लिए था तो अभी और कुछ नहीं इतना ही इधर ह हमें खतम गरती हो आज तो खतम करने से पहले एक चीज़ बता देती हूँ आप लोगों को प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मुझे थोड़ा सब्सक्राइब कीजिए मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए आपको और किसी को जिन्नों को इंड्रेस्ट है ऐसे व सब्सक्राइब करना है तो मेरे जो नीचे चैनल का नाम है उसके साइड में आप लोगों को सब्सक्राइब ऑप्शन रहेगा उसके बाद आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा तो आपको रेगुलर अपडेट्स दू मिलता रहेगा और फिलाल के लिए इतना ही आ नमस्ते शुक्रिया आप मेरे वीडियो को देखने के लिए थैंक्स